हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने जा रहे हैं आप किस तरीके से पुदीने की पत्तियों को सुखाकर उसका पाउडर बना सकते हैं और सालों साल यूज़ कर सकते हैं। जब भी आपका मन करे कुछ पुदीने की चीज़ें बनाने का और पुदीना सीज़न में नहीं अवेलेबल है तो आप फटाफट से इस पुदीने को निकालें और उसके पाउडर को दही में डाल सकते हैं। इसके पाउडर को आप किसी चटनी पीस रहे हो तो उसमें डाल दीजिए, खुशबू बहुत अच्छी आ जाएगी। रायते में डाल के खा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। उससे पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब पे Sumero Kitchen टाइप करें और ये रेड बटन को सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको हमारे सारे वीडियो के नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे सबसे पहले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने पुदीने की पत्तियाँ ले ली हैं, मतलब पुदीना ले लिया है। इसको हमें डंडियों से अलग कर लेना है और पत्ते अलग कर लेने हैं। इसको डंडियों को अलग तोड़ के फेंक देना है और पत्ते पत्ते हमें अलग कर लेने हैं। देखिए सारे पत्ते हमने तोड़ के अलग कर लिए हैं, थोड़ी बहुत डंडियाँ लगी हैं, कोई बात नहीं, वो जब सूख जाएगा, पाउडर बन जाएगा तो डंडियाँ छानने के बाद अलग हो जाएंगी। तो अब हमें क्या करना है, इसको अच्छे से पानी से साफ़ कर लेना है, जिससे इसकी जितनी भी मिट्टी वगैरह हो सारी निकल जाए। तो पानी से हमें अच्छे से इसको धो लेना है सारी पत्तियों को। देखिए सारी पत्तियों को हमने धो लिया छलनी से, सारा पानी बहुत अच्छे से साफ़ कर लिया था इन पत्तियों को। अब हम इसको एक पेपर में या आप किसी भी कपड़े में बिछा कर सुखा सकते हैं धूप में। और धूप में हमें सिर्फ पंद्रह बीस मिनट ही सुखाना है, जिससे इसका सारा पानी जो है सूख जाए। बस इतना सुखाना है कि इसका जो है इसमें मॉइस्चर ना रहे, मतलब जो पानी है बस गीलापन ना रहे। फिर हमें इसको सुखाना है छाई में। जहाँ आपके यहाँ छाई हो वहाँ पे आप सुखाइए। धूप में सुखाने से क्या होगा, आपका इसका कलर चला जाएगा, सारा खुशबू भी चली जाएगी। तो हमें इसको टोटली छाई में ही सुखाना है। बस हमें बस थोड़ी सी धूप इसलिए दिखानी है अभी, जिससे इसका पानी निकल जाए। देखिए फ्रेंड्स, हमने इसको छाई में सुखाया है और आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये एकदम सूख के तैयार हो गया है। बहुत अच्छे से सूख गया है ये। आप इसको दो तीन दिन तक आराम से छाँव में सुखा सकते हैं और ये एकदम कुरकुरा सा पत्ते टाइप का हो जाएगा, क्रिस्पी टाइप का। देखिए और इसका कलर भी नहीं गया है, एकदम ग्रीन कलर का है ये। अब हम इसे क्या करेंगे, इसको क्रश कर लेंगे हाथों से। इस तरीके से आपको क्रश कर लेना है सारे पत्तियों को अच्छी तरीके से, हाथ से मसल लेना है, दोनों हाथ पकड़कर इसको मसलते जाना है तो ये एकदम महीन हो जाएगा।
इसको इसी तरह से आप फिर छान लीजिए। जब ये महीन हो जाए तो इस तरीके से आप इस तरीके से करते जाइए हाथों से, जिससे ये और पाउडर महीन हो जाएगा और इसके जो डंडियाँ हैं वो ऊपर आ जाएँगी। उस डंडियों को हम बाद में फेंक देंगे। देखिए छलनी से हम मोटी वाली छलनी से छान लें। ये हाथ ही से पाउडर बन जाता है, हाथ से ही आराम से इसको मिक्सी में ब्लेंडर व्लेंडर करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए ऊपर इसकी डंडियाँ आ गई हैं, आप देख सकते हैं डंडियों को हम फेंक देंगे और नीचे देखिए एकदम बारीक महीन पाउडर आ गया है और एकदम ग्रीन कलर का पाउडर है, आप देख सकते हैं इसका कलर भी नहीं गया है, कितना अच्छा कलर है। और ये आराम से आप इसको भरकर स्टोर कर सकते हैं और ये आपका खूब चलेगा सालों साल, खुशबू भी इसकी रहेगी। देख सकते हैं आप आराम से इसको किसी भी चीज़ में यूज़ करें। आप चटनी बना रहे हो चटनी में डाल दीजिए पुदीने की चटनी, जब पुदीना सीज़न में नहीं हो तो ये बहुत ही अच्छी लगेगी, रायते में अच्छी लगेगी। तो फ्रेंड्स आपको कैसी लगी रेसिपी आप हमें कमेंट करके बताइएगा। हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपनी फ्रेंडों में और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ, तब तब तक के लिए बाय।